ठीक है संदीप, जरा यहाँ जल्दी से क्लियर कीजिएगा, ये जो फ़ायरिंग की बातें सामने आ रही हैं, क्या एक बार फ़ायरिंग हुई है जो अमेरिकी सेना ने फ़ायरिंग की है वहां पर भीड़ को नियंत्रित करने के लिए, या उसके अलावा भी वहां पर कोई फ़ायरिंग हुई है, और कितने भारतीय वहां पर आंकड़ों के हिसाब से क्या जानकारी मिल पा रही कि फंसे हो सकते हैं?
देखिए, अगर फ़ायरिंग की बात करें तो एक फ़ायरिंग की घटना रात को भी सुनाई दी थी, जब इसी तरीके की भीड़ बढ़ी तो उसके बाद जो है जो एक प्रिएम्प्टिव एक्शन लिया जाता है और लोगों को पीछे हटाने के लिए जो हवा में फायर किए जाते हैं, तो उसी तरीके की स्थिति यहाँ पे भी हुई। अगर आंकड़ों की बात करें तो आधिकारिक तौर पर तकरीबन 600 से 800 लोग ऐसे हैं भारतीय जो कि इस वक्त वहाँ पे फंसे हुए हैं, जिनको लाने के लिए भारतीय सरकार ने 2 एयरक्राफ्ट को तैनात भी किया था। लेकिन चूंकि अब जो है वहाँ पे स्थिति एयरपोर्ट की ऐसी है कि जो ATC tower है वहाँ पे भी लोग उसको कंट्रोल करने के लिए वहाँ मौजूद नहीं है, क्योंकि एयर ऑपरेशन चलाने के लिए आपको ATC पे आदमी चाहिए, वहाँ पे ऑफिसर्स चाहिए, लेकिन पूरा एयरपोर्ट जो इस वक्त तहस नहस और सारे लोग जो वहाँ के इधर उधर हो रखे हैं। तो ऐसे में अगर कोई एयरक्राफ्ट को लैंड भी करना है तो जाहिर सी बात है कि उसको वहाँ पे ATC clearance लेनी पड़ेगी, लेकिन टावर में कोई है नहीं। और शायद इसी वजह से जो है अफगानिस्तान का पूरा एयर स्पेस जो अभी बंद किया हुआ है, पूरा अनकंट्रोल हो गया है। और खुद जो है अमेरिका को पता था इस तरीके की सिचुएशन हो सकती है, तो अमेरिका ने अपने लोगों को निकालने के लिए अपने 5000 सैनिकों के साथ वहां से जो है अपना ही एक नया ATC command centre जो है वहां पे तैयार कर रहा है, ताकि उनका जो एयर ऑपरेशन है वो ठीक तरीके से चल सके। तो अब जब तक कि एयर स्पेस नहीं खुलेगा तब तक जो है कोई भी एयरक्राफ्ट वहां पे लैंड नहीं कर पाएगा, टेक ऑफ भी नहीं कर पाएगा। 2 एयरक्राफ्ट जो है वहां पे लोगों को दिल्ली आने थे 2 बजे तक, उनको भी जो है होल्ड पे रख दिया गया है।
ठीक है, आप रहिए जरा साथ। देखिए, रविवार की रात अफगानिस्तान से 129 भारतीय देश लौटे थे। दिल्ली एयरपोर्ट News 18 के अमित सिंह ने ऐसे ही कुछ लोगों से दिल्ली एयरपोर्ट पर बात की।
क्या हालात है kabul में इस वक्त?
हालात का kabul का पूरा बिगड़ा हुआ है।
ऑफ गवर्नमेंट है एंड पीपल are थोड़े डरे हुए सहमे हुए भी हैं और they have no other option, they have to accept the change.
Jam भी हो गया।
बहुत बहुत ट्रैफिक जाम है, 2 किलोमीटर तक हम walk only we have came here. Not only we.
Tell me the situation about Kabul.
The situation is right now not great. We will see in the coming days if there is a political settlement, and we are hoping there won't be any violence. Already there has been quite a bit of violence throughout Afghanistan. So now I don't know what has happened during the flight.
Shailendra Wangu हमारे साथ मौजूद हैं। शैलेंद्र, क्या जानकारी मिल पा रही है? एयर स्पेस को बंद किया गया है, अब आगे भारत की रणनीति क्या होगी, क्योंकि अभी भी 600 से 800 के करीब लोग भारतीय जो हैं वो वहां पर फंसे हुए हैं।
देखिए, आपको बता दें कि इस वक्त जो ताज़ा अपडेट है वो ये है कि नोटम जारी करके ये कहा गया है कि अफगानिस्तान का सिविलियन एयरपोर्ट जो है उसको पूरी तरह से बंद कर दिया गया, उसके ऑपरेशंस बंद कर दिए गए हैं, यानी कि अब कोई सिविल फ्लाइट वहाँ से फिलहाल टेक ऑफ नहीं कर पाएगी। लेकिन अहम बात यह है कि इस वक्त अफगानिस्तान के जो kabul में जो एयरपोर्ट है उसमें पूरा जो फ्लाइटों का आना जाना है उसका पूरा कंट्रोल यूएस आर्मी के पास है, यूएस उसको कंट्रोल कर रहा है। तो कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि प्रायोरिटी पे यानी प्राथमिकता पे अमेरिकी डिप्लोमेट्स, अमेरिकी ऑफिशियल्स और अमेरिकी सेना के जो लोग हैं उनको पहले इवैक्यूएट किया जा रहा है। ऐसे में माना जा रहा है कि भारत भी कंसर्न्ड अथॉरिटी से संपर्क में है ताकि वहां से जो भारतीय वहां पे फंसे हुए हैं या वापस घर लौटना चाहते हैं और वो अल्पसंख्यक समुदाय के लोग जो भारत आके शरण पाना चाहते हैं, उन तमाम लोगों के लिए भारत भी कदम उठा रहा है। हालांकि इसको लेकर अभी प्लानिंग चल रही है, डिटेल साझा नहीं की जा रही है, लेकिन भारत इस स्थिति पर नज़र बनाए हुए है। और आपको ये भी अपडेट कर दें कि आज शाम को ही यूएनएससी में भी भारत की अध्यक्षता में एक बैठक होने वाली है जिसमें अफगानिस्तान के ताज़ा हालात पर चर्चा होगी। आपको ये भी याद दिला दें कि भारत समेत कई मुल्कों ने कहा है कि हिंसा के बल पर बनी हुई सरकार अफगानिस्तान में अगर आती है तो उसको कोई भी देश मान्यता नहीं देगा।
ठीक, आप रहिए जरा साथ। इसी विमान के साथ अफगानिस्तान के सांसद सईद मकसंद भी दिल्ली आए हैं। उन्होंने उम्मीद जताई कि जल्द ही हालात जो हैं वो ठीक होंगे।
मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं सईद मकसन, जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है अफगानिस्तान से। सर, इंडिया पहुंचे हैं, बातचीत करेंगे इंडिया गवर्नमेंट से।
We have a meeting with our Afghan members here in Delhi. On inshallah, we're going back to Afghanistan next week. On everything will be okay.
सरकार कैसी रहेगी सर वहां पर? क्या taliban के साथ मिलकर आप लोग सरकार बनाएंगे?
I think yes, they want to join with the Afghan government on.
तालिबानी आतंकियों के कब्जे के बाद अफगानिस्तान में कोहराम मचा हुआ है। पूरी दुनिया के देश अपने नागरिकों को अफगानिस्तान से निकालने में जुटे हैं और इस बीच केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने अफगानिस्तान में बिगड़ते हालात पर चिंता जताई।
जिस तरह के हालात हम देख रहे हैं अफगानिस्तान में, उसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे?
भारत सरकार पूरी तरीके से उस पर चिंतित है, सही अच्छी कार्रवाई हमारे देश और सरकार के द्वारा की जा रही है।
शिवसेना सांसद संजय राउत ने भी अफगानिस्तान के बिगड़ते हालात पर चिंता जताई।
पूरे विश्व को चिंता है अफगानिस्तान में क्या होगा और उसकी पूरे देश में, पूरे विश्व, हमारे पूरे वर्ल्ड में उसका क्या परिणाम होगा। अमेरिका से लेकर रशिया तक और हिंदुस्तान से लेकर वहाँ कहीं भी, ये एक तो तालिबानी जो लोग हैं ये डेमोक्रेसी मानते नहीं, इस्लामिक ग्रुप है, टेररिस्ट ग्रुप है। जिस तरह से सत्ता पर कब्जा किया है तो हिंदुस्तान को भी बहुत सावधान रहना पड़ेगा।
अफगानिस्तान के मुद्दे पर कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला ने क्या कहा वो भी जरा सुनिए।
आज के इस खतरनाक हालात में जब अफगानिस्तान की सरकार यकायक गिर गई है और taliban ने टेक ओवर कर लिया है, तो हम भारत की सरकार से एक मैच्योर राजनीतिक, रणनीतिक और डिप्लोमेटिक रिस्पांस की अपेक्षा करते हैं।
अफगानिस्तान संकट पर आरएसएस नेता राम माधव ने क्या कहा वो भी आपको बता दें। दरअसल उन्होंने एक ट्वीट किया और लिखा कि taliban के पास आईएसआई के 30,000 से ज्यादा भाड़े के लड़ाके हैं। kabul पर कब्जा करने के बाद taliban इन लड़ाकों को पाकिस्तान की मदद से कहीं और तैनात करेगा। भारत को गंभीर सुरक्षा चुनौतियों के लिए तैयार रहना चाहिए। taliban आखिर में पाकिस्तान और चीन का भी इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन तत्काल खतरा भारत के लिए है। कर्नल साहब, ये जो खतरा राम माधव जता रहे हैं, क्या ऐसा कोई खतरा है?
देखिए अर्पिता, एक चीज आप समझिएगा कि अभी तक जो ये कबीलियत थे या ये taliban था, ये जो भी आगे बढ़ रहा था पूरा पाकिस्तान की आईएसआई, उनकी सेना के लोग, अलग अलग तंजीमें जो पाकिस्तान से 10 से 20 हजार के करीब लोग भेजे गए आतंकी, चाहे वो लश्कर तैयबा के थे, जैश ए मोहम्मद के थे, अल बदर के थे, और साथ में 30,000 के करीब लड़ाके जो खाड़ी से आए हुए हैं। अब देखना यह होगा कि जैसे ही इनकी भी सरकार बनी है, अगर आपको याद हो पिछली बार 1996 से लेकर 2001 तक जब एक बार जब इनकी सरकार बन गई थी taliban की, तब भी पाकिस्तान इनको मदद कर रहा था, लेकिन इन्होंने डूरंड लाइन जो पश्तून जो वजीरिस्तान एरिया है पाकिस्तान का, अफगानिस्तान से लगता हुआ, उसको बॉर्डर मानने से मना कर दिया था और कहा था कि ये अफगानिस्तान का हिस्सा है। यहाँ तक कि मुल्ला उमर उसके ऊपर नाराज हो गया था। परंतु जो सिचुएशन अब बन रही है, डेफिनेट है कि हमें तो